नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। दोस्तों, अब थोड़ा बहुत आप लोगों को पता होगा कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री जो डायरेक्टली अपने अंतर्गत नौकरी ना निकाल कर जो इनकी सब्सिडरीज कंपनीज है उनके थ्रू आप लोगों के लिए रिक्रूटमेंट निकालता है। और आप यह भी जानते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे अब आप लोगों के लिए मोस्टली रिक्रूटमेंट निकल रहे हैं, परमानेंट बेसिस पे रिक्रूटमेंट नहीं निकल रहे हैं। यह भी एक कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की रिक्रूटमेंट है, टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, पहले क्लियर कर देता हूं। इस वीडियो को बनाने का मकसद मेरा यही है क्योंकि इन्होंने कुछ ऐसी ट्रेड को इन्वॉल्व कर रखा है जिनकी वैकेंसीज जो है बहुत ही रेयर आती है। तो मैंने सोचा यार इन बच्चों के लिए भी थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा अगर इनको कहीं ना कहीं नौकरी मिल जाती है, क्योंकि ये बच्चे ITI करके परेशान रहते हैं, इनकी रिक्रूटमेंट नहीं आती। और एक ट्रेड ऐसी दे रखी है जो कॉमन है, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड, उसके लिए तो आप लोग जानते ही हैं मैक्सिमम जगह पर वैकेंसीज निकलती है अगर Notification आता है तो। मैं इस वीडियो में सारी चीज़ें आप लोगों की क्लियर करूंगा जिससे कि आप लोग आसानी से इसका फॉर्म फिल कर पाएंगे। यहाँ पर ये जो फॉर्म है ये आप लोगों का ऑफलाइन होगा, तीन सौ रुपये फ़ीस आप लोगों की लगेगी, लेकिन जो लड़कियां हैं, S C S T candidates हैं, उनके लिए किसी प्रकार का पैसा यहाँ पर नहीं लगना है। इसका जो फॉर्म का फ़ी पेमेंट है वो एस बी आई कलेक्ट के थ्रू आप लोगों को हो, आ, होगा। वहाँ से जो स्लिप निकलेगी वो स्लिप की फ़ोटो कॉपी, ओरिजिनल नहीं, फ़ोटो कॉपी आप लोगों को लगा के डिपार्टमेंट को भेजना पड़ेगा। और ऑफलाइन फॉर्म की चिंता मत करो, ऑफलाइन फॉर्म की वीडियो मैं बना दूंगा, लेकिन पहले मुझे पता चल जाए कि उस कैटेगरी के बच्चे यहाँ पर कितने हैं, ठीक है। तो अब मैं धीरे धीरे आगे बढ़ता हूँ। ये जो कॉन्ट्रैक्ट है पहले तो आप लोगों का एक साल का रहेगा, उसके बाद ये कॉन्ट्रैक्ट चार साल तक आप लोगों को बढ़ सकता है और ऑल ओवर इंडिया से आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और पूरी पॉसिबिलिटी है कि आप लोगों को महाराष्ट्र में पोस्टिंग दी जाए। ये एड्रेस है प्रॉपर आप लोगों का, ठीक है। तो एड्रेस फॉर्म भी आप लोगों को इसी के थ्रू, इसी एड्रेस पे भेजना पड़ेगा जो आप लोगों का ऑफलाइन फॉर्म है। जब मैं फॉर्म की वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों की रिक्वेस्ट पे, तब मैं आपको क्लैरिटी इस पे दे दूँगा। अब देखो यहाँ पर डिप्लोमा की भी वैकेंसीज है इंजीनियरिंग कैटेगरी की, तो ये आप देख सकते हैं। इस पे मैं इतना फोकस नहीं कर रहा क्योंकि आप लोग जानते ही हैं मेरा जो चैनल है वो डेडिकेटेड है ITI वाले बच्चों के लिए, तो उन पे मेरा फोकस यहाँ पर करना पड़ेगा। यहाँ पर इलेक्ट्रिशियन की वैकेंसी है, ग्राइंडर की वैकेंसी है, मिल राइट की वैकेंसी है। अब इसके अंतर्गत इन्होंने मल्टीपल ट्रेड्स को डाला हुआ है जिसे अभी मैं नीचे दिखाऊंगा। ऐसा नहीं कि ये तीन ट्रेड है, अभी आप नीचे देखेंगे तो इन ट्रेड का जो है सेग्रीगेशन यहाँ पर हुआ पड़ा है। ये वैकेंसीज़ का काउंट है, ये आप लोगों के सामने है किस तरीके से सेग्रीगेट किया हुआ है। ये आप ऊपर से मैच कर लेना कि यूआर में कितनी है, ओबीसी में कितनी है, ईडब्ल्यूएस में कितनी है, एससी एसटी में कितनी है। यहाँ पर टोटल इक्यासी पोस्टें आप लोगों के सामने हैं, ये आप लोग देख सकते हैं। अगर हम लोग नीचे बढ़े, इनकी क्वालिफिकेशन देखें, अभी आप लोगों के पास ध्यान रखना अट्ठाईस दिन है इसका फॉर्म फिल करने के लिए, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, समय बहुत है। अब हम लोग यहाँ पर आते हैं सोलह सत्रह अठारह पॉइंट पर। अब जैसे कि मैंने बोला था कि जूनियर यहाँ पर आप लोगों को मल्टीपल ट्रेड दिखाई देगी।
जूनियर टेक्नीशियन में आप लोगों की जो है यहाँ पर इलेक्ट्रिशियन की ट्रेड है और पावर इलेक्ट्रिशियन की ट्रेड है। अगर आप लोगों ने ITI किया है एनसीवीटी से तो आप अप्लाई कर सकते हैं, और आपने अप्रेंटिस सर्टिफिकेट ले रखा है एनएसी तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एससीवीटी डायरेक्ट नहीं चलेगा, एक्सपीरियंस नहीं मांगा डिपार्टमेंट ने। आपका पावर इलेक्ट्रिशियन की ITI है एनसीवीटी से कर सकते हैं, नॉर्मल इलेक्ट्रिशियन की ITI है तो भी आप लोग कर सकते हैं एनसीवीटी से। लेकिन अगर आप एससीवीटी हैं कहीं से भी और आपने अप्रेंटिस किया हुआ है कहीं से भी तो आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। इसी तरीके से एक और वैकेंसी है यहाँ पर ग्राइंडर वाली, इसमें मशीनिस्ट ग्राइंडर के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रखना, सिंपल मशीनिस्ट के बच्चे नहीं अप्लाई कर पाएंगे। इसमें भी वही कंडीशन है जो मैंने ऊपर आपको बताई है। अगर आपने एससीवीटी के बाद एनएसी किया हुआ है तो आप अप्रेंटिस के बेस पे अप्लाई करेंगे, एससीवीटी जो क्राइटेरिया वो नहीं लगाएंगे। आप अगर ITI के बेस पे अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको एनसीवीटी से ITI होना है मशीनिस्ट ग्राइंडर में। और इन्हीं ट्रेड की वजह से, जैसे पावर इलेक्ट्रिशियन, मशीनिस्ट ग्राइंडर और ये जो ट्रेड्स यहाँ पे दे रखी है, इनकी वजह से ये वीडियो मैंने बनाई है। अगर यहाँ पर नॉर्मल ट्रेड होती, फिटर, इलेक्ट्रिशियन या फिर कोई ऐसी ट्रेड जो कॉमन रहती है, मैं वीडियो नहीं बनाता। ये इसलिए बनाई है क्योंकि इन बच्चों के लिए वैकेंसीज नहीं निकलती है। मिलराइट में अगर हम देख लें तो मिलराइट में भी सेम वही कंडीशन जो ऊपर मैंने बताई है आपको S C V T, N C V T, N A C की। मिलराइट मैकेनिक में आपका ITI कर सकते हैं। मैकेनिक मशीन टूल मेंटेनेंस जिसे एम एम टी एम बोला जाता है वो बच्चे भी कर सकते हैं। उसके बाद mechanic advance mechanic tool maintenance वो भी कर सकते हैं, और मैकेनिक मैकेट्रॉनिक्स की एक जो है ट्रेड होती है वो भी कर सकते हैं। ठीक है, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद अगर हम नीचे बढ़े तो 28 साल एज है मैक्सिमम, और आपकी जो एज है उसमें आपको रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा अगर आप किसी पर्टिकुलर रिजर्व कैटेगरी में आते हैं तो। और ये आप लोगों का सैलरी स्ट्रक्चर है, ये आप देख सकते हैं, टोटल इतना अमाउंट है। और भी आप लोगों को यहाँ पर बेनिफिट दिए जाते हैं, अलग-अलग जो आप लोगों को मिलते हैं वो मिलेंगे। और बाकी ईयर वाइज आप लोगों की सैलरी बढ़ती रहती है। बाकी देखो डिपार्टमेंट के जो अंदर जाके जो चीज़ें मिलती है वो अलग चीज़ होती है। उसके बाद यहाँ पर जो है नीचे बढ़ते हैं, एज मैंने आपको बता दिया, फ़ी मैंने आपको वर्बली बता दिया। ये फॉर्म का एड्रेस है जहाँ पर आपको पहुँचाना है, ये तीन सौ रुपये आपकी फ़ी लगनी है। Women, S C S T, ex serviceman के लिए कोई पैसा यहाँ पे नहीं लगने वाला है। अगर हम नीचे बढ़ते हैं, ये इसका फॉर्म है जिससे मैं आपको फिल करके बताऊंगा जब आप मुझसे बोलेंगे कि हमें ज़रूरत है इसकी। उसके बाद अगर मैं बात करूं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट की, तो ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका लिंक मैं आप लोगों को दे दूंगा, ताकि डायरेक्टली जो है आप लोग जाकर इस Notification को निकाल के और इसी के अंदर जो है आप लोगों को यहाँ पर इसका फॉर्म दिख जाएगा। वो फॉर्म का प्रिंट आप लोग निकाल के विद the relevant document आप लोग भेज देना। जब मैं फॉर्म की वीडियो बनाऊंगा तो और अच्छे तरीके से आपको चीज़ें क्लियर कर दूंगा। आशा करता हूँ मेरी तरफ से जानकारी आप लोगों को जो दी गई है उससे आप लोग संतुष्ट होंगे। अगर अभी भी माइंड में कोई सवाल है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। Thank you.